कि नमस्कार दोस्तों एक बाद फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल स्पीक जी न्यूस पर दोस्तों आज हम पहुचे हैं उत्तरपदेश के जोनपुर शहर के चंदोली जिले में दोस्तों भारती किसानों का हमारे जीवन में बहुत योगदान है तो मैंने सोचा क्यों न जो है चंदोली चला जाए और वहां के किसानों का दर्द साजा किया जाए और जानने की कोशिस की जाए कि वास्त लिखता क्या है यानि भारती किसानों को भारत सरकार से तो बहुत जादा योगदान और बहुत जादा सहयोग मिल रहा है लेकिन वह उ किसानी वगर में जो है आजकल क्या कौन सी फसले उगालेता यारी कर रहे हैं आप लोग सबसे पहले तो आप सबी का बहुत भाँध धन्यवाद इस पीग जीनी टीम का क्योंकि हमने सुना है कि आप सब निस्पक्ष पतिकारता करते किसी भी राजनीती पार्टी का पक्ष नह हो गया है अब यहीं इंतजार किया जा रहा है जल से वारिस हो तब इसको उखाड कर खेत तयार कर लगाया जाए अच्छा यह मोरिया जी यह बताई यह धान जो है कितने भीगे खेत के लिए आपने बेहन डाला हुआ है जी देखिए इसमें इसको को आप देख सकते हैं लेकिन भारत सरकार जुत ज्जाद अग carbon कर रहे किशाने का तो तो वह मतब आप लोगह पाती कि नहीं पाती हमता तो मानेंगे लेकिन आप जानते हैं कि पिचौलीय जो है उनके माद्यम से सरकार बहुत सी योगनाय लाजगू कर रही है जिससे कि हम लोग के द्वार तक आते आते आधी योजनाय तो उनीक लिए हो जाती है जी बिल्कुल आधा ज्यादा बिचौलीय खायाते हैं जो जिनाओं का लाब अधिक सेदिक मिल सके मोरिया जी आपने बहुत बढ़िया वाद बताया कि जो सीधा अगर आपके काउंट पैसे आएगा वैसे किसान सम्मान निदी तो आप लोगों के जो है नदाता है आप लोग तो सही कहा अपने और कुछ मैंने सुना कि आप लोग बहुत उन्ने तक्निक से खेती करते हैं और भी कुछ फसले उगाते हैं कि आप लोग जी बिल्कुल हम लोग और फसले उगाते हैं जैसा कि आप देख सकते हमने धान का बीज डाल दिया है तो इसको हम एडवांस तक्निक से करते हैं खेती गुलाव मोरिया जी आपने बहुत अच्छी बाटधे मताया और अक्राई होना है इसलिए अब धिये दिरे सबी किसान जो है इस सब खेती से मूँ मोड रहे हैं मोरिया जी आपने बहुत अच्छी बाते बताया और दोस्तों हमने आपसे अपने किसानों का जो है दर्द साजा किया तो मैं उमीद करता हूँ कि आपको हमारी जानकारी बहत खास लगी होगी और मैं उमीद करता हूँ कि इस किसान भाई की बाते भारत सरकार तक पहुँचे भारत सरकार जो है इस पर और कुछ अपनी राय दे और आगे सहयोग की प्रक्रिया को आगे बढ़ाएं कैमरा में रोह झाल झाल